नमस्कार दोस्तों, Air India जो कि अब यहाँ पर टाटा ग्रुप की कंपनी हो चुकी है, इस एयरलाइंस कंपनी की तरफ से एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जिसके अनुसार ये बताया जा रहा है कि Air India के द्वारा यूएई यानी कि दुबई, शारजाह जैसे लोकेशन से जितनी भी फ्लाइटें ऑपरेट होती थी, अब इन सभी फ्लाइटों में बदलाव किया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप आगे आने वाले समय में Air India से ट्रैवल करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के बड़े काम की रहने वाली है। तो Air India की तरफ से ये जानकारी सामने आ रही है कि Air India अब यहाँ पर यूएई जैसे देशों से केवल मेट्रो सिटी जैसे कि दिल्ली और मुंबई जैसे लोकेशंस के लिए ही अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट करेगी। इसके अलावा यदि नॉन मेट्रो सिटी में आपको ट्रैवल करना है तो इसके लिए अब आप लोगों को Air India एक्सप्रेस से ट्रैवल करना पड़ेगा। जैसे कि दोस्तों, यदि आपको दुबई से मुंबई के लिए आना है तो आप Air India की फ़्लाइट से ट्रैवल करके आ सकते हैं। इसके लिए Air India एक्सप्रेस अपनी फ़्लाइटों को ऑपरेट नहीं करेगी। Air India एक्सप्रेस की फ़्लाइटें केवल नॉन मेट्रो सिटी जैसे कि कोच्चि, कोझिकोड इन सभी शहरों के लिए ऑपरेट की जाएंगी। Air India के द्वारा ये फैसला समर शेड्यूल की फ़्लाइटों के लिए लिया गया है, यानी कि समर शेड्यूल में Air India अपनी उड़ानों को इस प्लानिंग के तहत ही ऑपरेट करेगी। जिन यात्रियों ने भी अपनी फ़्लाइट की बुकिंग पहले से करा रखी है, उनको अपनी फ़्लाइट कैंसिल करने के लिए बोला गया है। इसके अलावा Air India अपनी फ़्लाइटों की संख्या बढ़ाने के ऊपर भी काम कर रही है, जिससे कि यूएई और भारत के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा उड़ानों को ऑपरेट कर सके। और इसके लिए Air India सीधे भारत के सिविल एविएशन मिनिस्टर ज्योतिरादित्य सिंधिया से बात भी कर रही है।